मेरे सामने यहाँ पे कुछ microfiber cloth रखा हुआ है जो मैं पर्सनली यहाँ पे यूज़ करता हूँ। टाइटल देख के तो आपको समझ में आ गया है कि ये वीडियो किस टॉपिक के ऊपर में है। जब भी आप कार क्लीनिंग या बाइक क्लीनिंग क्लोथ के बारे में सर्च करते हैं, यूट्यूब में हो, गूगल में हो या कोई भी फ्लिपकार्ट, अमेजन कहीं पे भी हो, आप यहाँ पे माइक्रोफाइबर का एक वर्ड आप देखते होंगे कि microfiber cloth, और वो आप देख के आपको बहुत पसंद आता है, वो ख़रीद लेते हैं। तो यहाँ तक तो ठीक है कि आप माइक्रोफाइबर यूज़ कर रहे हैं कार या बाइक क्लीनिंग के लिए, लेकिन इस क्लोथ को मेंटेन करना थोड़ा डिफरेंट है, ठीक है। जैसे आप बाकी अपने कपड़े मैनेज करते हैं उस टाइप का आप माइक्रोफाइबर को मैनेज नहीं कर सकते हैं। इस कुछ चीज़ है जो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आपको माइक्रोफाइबर को बहुत अच्छे से ध्यान रख के उसको मेंटेन करना है, नहीं तो उसका जो प्रॉपर्टी है, उसका जो क्वालिटी है, बिल्कुल भी ख़राब हो जाएगा। और मैं ये चीज़ जो बता रहा हूँ, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, क्योंकि ऑलरेडी एक माइक्रोफाइबर मैंने ख़राब कर दिया उसका प्रॉपर्टी, वो ये वाला है। क्या हुआ इसके साथ कि इसका प्रॉपर्टी ख़राब हो गया, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा ताकि आपके साथ भी ये गलती ना रिपीट हो जाए। तो देखिए माइक्रोफाइबर तो यहाँ पे Shinexpro का 500 GSM है, यहाँ पे एक ऑटो समथिंग कंपनी का ये 800 GSM का है, और ये Shinexpro का जो बफिंग के लिए और सिरामिक कोटिंग के लिए एक माइक्रोफाइबर यहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ पे एक वर्ड मैंने अभी यूज़ किया GSM। GSM basically gram पर स्क्वायर मीटर है, एक मीटर में कितना ग्राम उसका डेंसिटी उसमें है, ठीक है। तो ये तो इसके ऊपर माइक्रोफाइबर का क्वालिटी डिपेंड करता है कि माइक्रोफाइबर का जो कॉम्पोजिशन रहता है वो 100% पॉलिएस्टर हो सकता है या दो चीज़ का ब्लेंड से बनता है, एक है पॉलिएस्टर, दूसरा है पॉलीमाइड, जिसे हम नायलॉन भी कहते हैं। तो, तो आपको तो इतना पता है कि नायलॉन का हीट के साथ लफड़ा है, ठीक है। चक्कर में microfiber cloth ख़राब हो जाता है, जो मेन रीज़न है, ठीक है। अब देखिए गलती जो मैंने इसके साथ किया वो पहले मैं आपको बता देता हूँ। ये फर्स्ट माइक्रोफाइबर मैंने परचेज़ किया था अमेज़न से, आ, सब कुछ ठीक था, इसका प्रॉपर्टी जो है पानी को एब्जॉर्ब करने का आ, सब कुछ ठीक था, लेकिन जो गलती मैंने किया वो ये है कि इसको सुखाने के लिए मैं धूप का यूज़ करता था, ठीक है। जैसे हम लोग नॉर्मली दूसरे कपड़े सुखाते हैं, धूप में टांग देते हैं, तो ये चीज़ मैंने सेम किया, इसको अच्छे से वॉश करके, डिटर्जेंट से वॉश करके मैंने धूप में इसको रख देता था। तो ये चीज़ रिपीट करते करते मैं देख रहा था कि गाड़ी में जब पानी यहाँ पे पड़ा हुआ है धोने के बाद, और इसको जब मैं यूज़ कर रहा हूँ तो पानी को ठीक से एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है, ट्रेल मार्क्स रह जा रहा है बॉडी सरफेस में, और ये पानी को खींच नहीं पा रही है। तो आ, मैं सोचा कि शायद इसका क्वालिटी ख़राब होगा, कंपनी अच्छा नहीं है वगैरह वगैरह, ये चीज़ मैं सोचता रहा, इतना जल्दी कैसे ख़राब हो गया। फिर मैं एक दूसरा माइक्रोफाइबर लिया, उसके साथ भी सेम हुआ, तो मुझे लगा कि कहीं ना कहीं तो कुछ तो गड़बड़ हो रहा है। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स अब निकल के आता है, ठीक है। पहला बात, माइक्रोफाइबर को कभी भी कोई भी माइक्रोफाइबर यूज़ करो आप, कोई भी जीएसएम का यूज़ करो, चाहे वो 200 का हो, 300 का हो, 800 का हो या 1000 जीएसएम का हो, ठीक है, उससे भी ज़्यादा हो सकता है। कभी भी उसको धूप में मत सुखाना, ठीक है, या बॉनेट आपका या गाड़ी आपका धूप में पड़ा हुआ है, गाड़ी का सरफेस गर्म है, कांच गर्म है, आप सोचे कि थोड़ा जल्दबाजी में करता हूँ, माइक्रोफाइबर को मैं उस सरफेस में रख देता हूँ, जल्दी पानी सूख जाएगा, जल्दी पानी भाप बन के उड़ जाएगा और मेरा माइक्रोफाइबर सूख जाएगा। नहीं, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। पानी तो उड़ जाएगा लेकिन उसके साथ माइक्रोफाइबर का जो प्रॉपर्टी है, जो नायलॉन का जो प्रॉपर्टी है वो उसको ख़राब कर देगा। पॉलिएस्टर नायलॉन का क्वालिटी बिल्कुल ख़राब कर देगा और धीरे धीरे क्या होगा, पानी खींचने का जो आ, उसका प्रॉपर्टी है वो टोटली ख़त्म हो जाएगा। इसमें जैसे दो सरफेस है, ठीक है, इस साइड में बहुत कम यूज़ करता था, ठीक है, इस साइड को मैं ज़्यादा यूज़ करता था, तो इसी साइड को मैं धूप में ज़्यादा सुखाता था, मतलब ये ज़्यादा फेस में रहता था धूप का, और हार्ड डिटर्जेंट में यूज़ किया करता था, ठीक है, जैसे सर्फ हो गया या दूसरे जो हार्ड डिटर्जेंट है वो यूज़ किया करता था। लेकिन उसी चक्कर में ये माइक्रोफाइबर टोटली बर्बाद हो गया, इसका प्रॉपर्टी बिल्कुल भी ख़त्म है। ये चीज़ फेस करने के बाद ये गलती मैंने फिर से कभी भी रिपीट नहीं किया। दूसरा बात है, कभी भी डिटर्जेंट यूज़ मत कीजिए, डिटर्जेंट यूज़ ही मत कीजिए इसको क्लीन करने के लिए। जब भी आप माइक्रोफाइबर को यूज़ कर रहे हैं, उसमें डर्ट एक्यूमुलेट हो गया, उसको पहले आप थोड़ा झाड़ लीजिए अच्छे से, ठीक है, फिर नॉर्मल पानी से, ठीक है, हार्ड पानी भी नहीं, नॉर्मल पानी, अगर पीएच लेवल अगर ज़ीरो है तो और भी अच्छा है, लेकिन हार्ड पानी भी यूज़ मत कीजिए, नॉर्मल वाटर से अच्छे से इसको बार बार रिंस कीजिए। बाल्टी में डुबा कर रख सकते हैं फुल नाइट, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, लेकिन डिटर्जेंट यूज़ मत कीजिए। उस पानी से निकालने के बाद इसको बार बार निचोड़ के आप अच्छे से इसको पानी जितना भी है आप झाड़ के निचोड़ के अलग करके इसको शेडो में सुखाइए, ठीक है, मतलब वहाँ का टेम्परेचर एकदम नॉर्मल होना चाहिए। इंडोर माइक्रोफाइबर को सुखाने की कोशिश कीजिए, आउटडोर में मत सुखाइए। इसके साथ गलती करने के बाद एक भी माइक्रोफाइबर यहाँ पे मैंने आउटडोर में कभी भी नहीं सुखाया, सब इंडोर में सूखता है, चाहे वो होल नाइट लगे, कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन माइक्रोफाइबर आपका बच जाएगा। ऐसा है कि आपको माइक्रोफाइबर को गाड़ी में कैरी करके ले जाना है तो आप इसको घर पे वॉश कर लीजिए अच्छे से, फिर गाड़ी के अंदर में रख दीजिए जहाँ पे धूप नहीं लग रहा है, ठीक है, उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका माइक्रोफाइबर ख़राब नहीं होगा। माइक्रोफाइबर को सही यूज़ करने का तरीका यह है कि माइक्रोफाइबर को कभी भी बॉडी सरफेस में ड्राई कंडीशन में यूज़ मत कीजिए। माइक्रोफाइबर को हमेशा थोड़ा पानी दे के मॉइस्ट कर लीजिए पहले, ठीक है, उसके बाद जो भी आपका सरफेस है उसको आप वाइप आउट कीजिए वन डायरेक्शन में, तो आपका गाड़ी बहुत अच्छे से क्लीन भी होगा, फाइबर भी बहुत अच्छे कंडीशन में रहेगा। गाड़ी साफ़ करने के लिए आप एटलीस्ट दो माइक्रोफाइबर रख सकते हैं आउटर क्लीनिंग के लिए। आउटर क्लीनिंग में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि गाड़ी का जो नीचे वाला जो हिस्सा रहता है वहाँ पे सैंड पार्टिकल, डर्ट पार्टिकल बहुत ज़्यादा जम जाता है, उसके लिए आप अलग एक माइक्रोफाइबर यूज़ कीजिए। और दूसरा माइक्रोफाइबर के लिए ऊपर वाला जो पार्ट है, जो साइड डोर पार्ट हो गया, ऊपर का पार्ट हो गया, बोनेट पार्ट हो गया, उसको क्लीनिंग के लिए रखिए। ये इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि जिस माइक्रोफाइबर में सैंड पार्टिकल उसमें एब्जॉर्ब हो जा रहा है, उसमें जो फंस जा रहा है वहाँ पे, आप उसी को लेके अगर बॉनेट में यूज़ करते हैं, अगर घिसते हैं यहाँ पे रब करते हैं, तो यहाँ पर माइक्रो स्क्रैचेस पड़ने का बहुत चांस रहता है। इसलिए हमेशा दो माइक्रोफाइबर यूज़ कीजिए। इसके पहले भी how to clean a car at home, इसके ऊपर एक मैंने वीडियो बनाया था, उसका लिंक मैं नीचे दे दूँगा, वहाँ पर भी डिटेल्स में बताया गया है। माइक्रोफाइबर से आप सिरामिक कोटिंग कर सकते हैं, जैसे ही इससे मैं सिरेमिक कोट को मैं अप्लाई करता हूँ, इससे मैं बफिंग करता हूँ। लेकिन जब भी सिरेमिक कोट आप कर रहे हैं, इमीडिएटली पानी से आप अच्छे से उसको धो लीजिए, उसके बाद आप इंडोर उसको सुखा लीजिए, तो माइक्रोफाइबर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन कुछ कुछ कंपनी जहाँ पे क्लेम करती हैं कि अगर माइक्रोफाइबर आप यूज़ कर रहे हैं क्लीनिंग के लिए तो उस माइक्रोफाइबर को और गाड़ी का सरफेस क्लीनिंग के लिए यूज़ मत कीजिए। तो वहाँ पे वो डिपेंड करता है सिरेमिक का जो प्रॉपर्टी है उसके ऊपर। लेकिन इन जनरल जैसे मैं Shinexpro का सिरेमिक कोटिंग में यूज़ किया है मैंने, तो वहाँ पे इंस्ट्रक्शन है कि आप धो के रख सकते हैं, कोई इशू इसमें है नहीं। सिरेमिक का जो प्रॉपर्टी उसके ऊपर सूखना नहीं चाहिए बस। तो आप यूज़ कर तो आप अप्लाई करके तुरंत धो लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे कि मैंने आपको कहा कि कोई भी हार्ड डिटर्जेंट आप यूज़ मत कीजिए, लेकिन फिर भी आपका दिल नहीं मान रहा है, आप धोना चाहते हैं तो आप क्लिनिक प्लस शैम्पू यूज़ कीजिए, बहुत कम पैसा में आ जाता है, पचास एक रुपये में आ जाता है, जो कम दाम में मिलता है, उससे आप यूज़ कीजिए और तुरंत आप माइक्रोफाइबर को आप वॉश करके वहाँ पे निचोड़ के जो भी पानी उसको निकाल दीजिए। आज भी मैं आपको कहूँगा कोई भी सोप या डिटर्जेंट यूज़ मत कीजिए। बात करते हैं कितना जीएसएम का माइक्रोफाइबर आप लेंगे क्लीनिंग के लिए, ठीक है। तो पानी खींचने के लिए जितना हाई जीएसएम का आप माइक्रोफाइबर यूज़ करेंगे उतना अच्छा है, उतना ज़्यादा देर तक वो पानी खींचते रहेगी। For example above 500 GSM best है पानी सोक करने के लिए। अगर आप पॉलिशिंग के लिए आप यूज़ करना चाहते हैं तो आप पतला माइक्रोफाइबर यूज़ कीजिए, आपका 120 से 200 या 240 जीएसएम से काम आपका चल जाएगा। ये ज़्यादा जीएसएम का माइक्रोफाइबर का कोई रोल नहीं है। एक इंपॉर्टेंट बात, बहुत लोग क्या करते हैं, धूप में जब गाड़ी को रखते हैं तो अंदर का जो स्टीयरिंग है वो गर्म ना हो जाए, उसके ऊपर वहाँ अंदर में जो भी कपड़ा रखते हैं क्लीनिंग के लिए वो टांग देते हैं। अगर वो माइक्रोफाइबर यूज़ करते हैं तो वो भी वहाँ पर टांग देता है। लेकिन ये सबसे बड़ा ख़तरनाक चीज़ है माइक्रोफाइबर के लिए, वो हीट जो है इसका जो नायलॉन का जो प्रॉपर्टी है वो बिल्कुल भी ख़राब कर देगा और आपके पास एक बेकार का माइक्रोफाइबर बस पड़ा रहेगा। ड्राई डस्ट को अगर क्लीन कर रहे हैं जस्ट डस्टिंग पर्पज़ के लिए अगर माइक्रोफाइबर यूज़ कर रहे हैं तो क्लीनिंग करने के बाद माइक्रोफाइबर का अच्छे से झाड़ लीजिए ताकि उसमें डर्ट इंसर्ट ना रह जाए। क्योंकि क्या होगा, अगर आप भूल जाते हैं बाद में तो उसी कपड़ा को लेके आप बाद में बॉनेट में घिसने लगेंगे, कहीं पर रब कर देंगे तो माइक्रो स्क्रैचेस आने का पूरा भरपूर चांस है। मेरा जैसा हैबिट है कार क्लीनिंग के बाद हर एक जितना बार मैंने माइक्रोफाइबर मैंने यूज़ किया है तुरंत उसके बाद माइक्रोफाइबर को मैंने क्लीन कर कर रखा है। वैसे तो माइक्रोफाइबर मार्केट में बहुत सारे अवेलेबल है, लेकिन पर्सनली जितना मैंने यूज़ किया है आ, मेरे लिए बेस्ट कार के लिए अभी तक Shinexpro का जो 500 जीएसएम का माइक्रोफाइबर आता है, जिसका लेंथ आप देख सकते हैं इतना बड़ा है, ठीक है। ये सबसे अभी तक मेरे लिए बेस्ट लगा है। इसके ऊपर एक डिटेल्स अलग से बना कर रखा है तो आप देख सकते हैं। और ये माइक्रोफाइबर जनरली मैं सिरामिक कोटिंग के लिए यूज़ करता हूँ, तो इसके ऊपर भी एक वीडियो अलग से बना कर रखा है कि माइक्रोफाइबर को कैसे यूज़ करना चाहिए सिरामिक कोटिंग के लिए, तो वो वीडियो का लिंक भी नीचे दे दूँगा, क्लिक करके आप देख सकते हैं। मान लीजिए आप माइक्रोफाइबर से आप गाड़ी को क्लीन कर रहे हैं और इनके हाथ से माइक्रोफाइबर नीचे गिर जाता है और नीचे सैंड पार्टिकल ये सब है, आप उसको उठा के फिर से आप गाड़ी में रब करना शुरू कर दिए तो वो चीज़ मत कीजिए, क्योंकि बहुत जल्दी यहाँ पे सैंड पार्टिकल फंस जाता है, ठीक है। तो उसको अच्छे से आप झाड़ लीजिए।
मन को तसल्ली करने के लिए पानी से अच्छे से रिंस करके उसको निचोड़ के क्लीन कर लीजिए, फिर से आप यूज़ कीजिए, तो गाड़ी में आपका बहुत सारा माइक्रो स्क्रैचेस पड़ जाएगा। ये चीज़ मेरे साथ हो चुका है, इसीलिए मैं शेयर कर रहा हूँ। इसे भी ड्राइव करने आने के बाद कभी भी गाड़ी को साफ़ करना चालू मत कीजिए माइक्रोफाइबर से। रीज़न ये है कि बॉनेट का जो पोर्शन है बहुत ज़्यादा गर्म रहता है और धूप में अगर ड्राइव करके आते हैं तो गाड़ी का जो सरफेस है वो ऐसे ही गर्म रहता है, तो उसके ऊपर माइक्रोफाइबर बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना चाहिए। गाड़ी को थोड़ा टाइम दीजिए उसको कूल डाउन होने के लिए, उसके बाद आप पानी यूज़ कीजिए और माइक्रोफाइबर यूज़ कीजिए, प्रॉपरली आपका क्लीनिंग भी होगा और माइक्रोफाइबर भी सेफ रहेगा। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट्स थे जो मैंने पर्सनली फेस किया था और उसके ऊपर ये डिटेल एक वीडियो बनाया। तो अगर ये वीडियो और प्रेजेंटेशन आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे इस चैनल Awesome Tech Rider को SCRIBE कीजिए और किसी दोस्त को अगर माइक्रोफाइबर के ऊपर ये आपको इन्फॉर्मेशन देना है तो प्लीज़ इस वीडियो का लिंक शेयर कीजिए। Thanks for watching Awesome Tech Rider and keep watching Awesome Tech Rider.